हेलो फ्रेंड्स मैं सुरेंदर कौार सुरिया टूरिजम टिप्स में आपका श्वागत करता हूँ चैनल को सब्सक्राइब करें सेर करें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और कमेंड जरूर करें जी साथ हुमा आज बात करूंगा सिंगापूर में कोविड-90 क्रोना वाइ साथ यो शिंगापूर में अब तक टोटल 39,000 केस मिले हैं जिसके अंदर 27,000 रिकवर होके घर पे उनको डिस्चार्ज कर दिया गया है और 12,000 केस हैं जो मतलब अभी एक्टिव हैं तो वह बहुत मलब आने वाले 10 दिन के अंदर वहां पर ओल्मोस्ट बहुत कम केस जो एक् 45 डेथ थी हुई है मलब 25 लोगों की मौत हुई है और जिसके अंदर भी मलब 20 लोग ऐसे थे जो पहले किसी ना किसी विमारी से गरस्ती थे और जो गुजरक थे उनकी डेथ हुई है साथियो तो साथियो आपको अभी जोब्स के बारे में अपडेट में बता दूँ कि साथ लोग डाउन सिंगापुर में पूर्ण तरह से हट चुका है जो लाइफ है स्वीक से मलब सिंगापुर गोर्वेंट ने अभी अनौस्मेंट किया है कि मतलब जो प्राइमरी स्कूल है वो लग जाएंगे जो स्मॉल से हैं होटल हैं कसीनो हैं वो सब पूरे तरह के से वहां वहां पूद से एक आती है किसमें क्रैप्षें प्री कंट्री है और बहुत इब् Bardzo ये लेकिन बात रही जो डिलूग गोमने के परपस से जा रहे किसी का वीजा एक्सपायर हुआ हुआ था और उनको रिन्यू करवाना था वो चालू इम्मिग्रेशन आइसी है जो सिंगापुर के इम्मिग्रेशन चेक वा थोर्टी है वो ओपन हो चुकी है जो एमोम है मैंन पावरो मनिश्ट्री वो भी चालू हो चुका है तो स्टडी वीजा वरक परमीट एसपास एपास के लिए मतलब डिमांड चालू हो गई है और वो सब ओपन हो गए है तो साथियो सिंगापुर में मैं नेक्स वीडियो अभी मैं कंटिनू जा भी मेरे जो भी वी सहिस वीडियो आएंगे कंटिनू वह सब शंगापुर के बारे में आएंगे साथि मैं आपको डिटेल से बताओंगा कि सिंगापुर 24 में बरक परमीट पर कैसे ज जाये इस पास पर कैसे जाये क्या कियाए क्या-क्या兩 Morsen k Maga苹ада में स्टडब के और सिंगभूर कें अंदर बिना आईलर्स टोफिल की स्टड़ी वीजा कैसे लें इन सब के बारे में मसातियों आपको डिटेल से बताऊंगा आपको सिंगापूर वीजा से रिलेटेड सिंगापूर अंबेसी से रिलेटेड वहाँ से रिलेटेड कोई सब्सक्राइब कर सकते हैं सिंगापूर वरक परमीड वीजा के लिए आप मुझे कॉंटेक्ट कर सकते हैं थैंक्यू सो मच